Team India का बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए जो स्क्वाड का ऐलान है वो हो चुका है। टीम सामने आ चुकी है, rohit sharma कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। अभिमन्यु ईश्वरन को वहां पे जगह दी गई है क्योंकि बताया ये जा रहा है कि rohit sharma पहले मैच में खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। लेकिन अब सवाल यहां पर यह खड़ा हो रहा है कि आखिर कुछ खिलाड़ियों के साथ ये नाइंसाफी क्यों हो रही है। इसी बारे में बात करते हुए पूर्व भारतीय खिलाड़ी कृष्णमाचारी srikanth ने एक बड़ा बयान दिया है। पहले वो बयान मैं आप लोगों को बताऊंगा, फिर इस पर आगे चर्चा करेंगे। उन्होंने साफ तौर पे कहा है, मुझे ये बिल्कुल समझ में नहीं आता है जब वे कहते हैं कि mayank yadav ने कुछ ओवरों तक गेंदबाजी की और अब वह शिवम दुबे और रियान पराग की तरह अनफिट हो गए हैं। दूसरी तरफ देखिए, ऋतुराज के लिए मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है, बेचारा आदमी आपका क्या करते हैं। अगर वह शतक बनाता है तो वह उसे टी ट्वेंटी में वापस ले लेते हैं, है ना। उन्होंने दो प्रथम श्रेणी में शतक बनाए लेकिन फिर भी उन्हें मौका नहीं मिला, उसे अपना समर्थन देने के लिए अंक मिले। अब वह आदमी कहां जा रहा होगा। मतलब साफ तौर पे दो खिलाड़ियों के बारे में यहां पर k srikanth ने बात की है और दोनों ही खिलाड़ियों को बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए ऑस्ट्रेलिया जाने का जो टिकट है वो नहीं मिला है। अब बात करेंगे यहां पर सबसे पहले ruturaj gaikwad के बारे में, जो लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। जब भी उनको डोमेस्टिक क्रिकेट में मौका मिल रहा है, इंडियन क्रिकेट में मौका मिल रहा है, team india में खेलने के लिए मौका मिल रहा है, वो अच्छा प्रदर्शन करके दे रहे हैं। लेकिन जब बात आई कि अगर rohit sharma नहीं है तो किसके पास जाया जाए, तो वहां पर वो अभिमन्यु ईश्वरन के पास गए। अभिमन्यु ईश्वरन को लेना गलत नहीं है, लेकिन सवाल ये खड़ा हो रहा है कि आखिर ruturaj gaikwad की क्या गलती है। जब आप ruturaj gaikwad को इंडिया ए के कप्तान लेके जा रहे हैं, वहां पे वो कप्तानी करते हुए नजर आएंगे, तो क्या उनको मौका नहीं मिलना चाहिए था? और इतनी अनसर्टेनिटी ruturaj gaikwad को लेकर क्यों है? ये k srikanth ने इशारों इशारों में सवाल उठाया है BCCI के सिलेक्शन पे और जो सिलेक्शन कमेटी ने टीम का चयन किया है कि आखिर ruturaj gaikwad को लेकर ही इतनी अनसर्टेनिटी क्यों है। ईशान किशन को लेकर चीजें क्लियर है कि अभी वो टीम में नहीं आएंगे, श्रेयस अय्यर भी टीम से बाहर है, लेकिन जब बात आती है ruturaj gaikwad की तो आखिर उनको मौका क्यों नहीं मिल रहा है। पॉइंट नंबर टू की अगर हम बात करें mayank yadav को लेकर भी उन्होंने कहा कि अचानक से mayank yadav को ऐसा क्या हो गया है कि वो अनफिट हो गए, क्योंकि कहीं ना कहीं mayank yadav को न्यूजीलैंड के खिलाफ रिजर्व में रखा गया, उनको ऑस्ट्रेलिया ले जाने की तैयारी की जा रही थी, सब चीजें सही चल रही थी, ऑन ट्रैक थी, लेकिन अचानक से ऐसा क्या हुआ, क्या mayank yadav को इंजरी हुई जो वो अनफिट हो गए? इस पर अभी कुछ भी खुलासा नहीं हुआ है। जिस तरह से चीजें हो रही हैं mayank yadav के साथ वो भी बहुत ज्यादा कंसर्निंग है इंडियन क्रिकेट को लेके, क्योंकि आप उनमें अगले शमी को देख रहे थे, एक नए स्पीड स्टार को देख रहे थे, लेकिन वो यहाँ पर अनफिट होकर बाहर होते हुए नजर आ रहे हैं। तो देखना दिलचस्प होगा कि अब team india जिसका चयन किया गया है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए, उसका प्रदर्शन यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में कैसा रहता है। आप लोगों की क्या राय है, जिस टीम का चयन किया गया क्या वो वहां पे सीरीज जीतने की हैट्रिक लगा पाएगी या नहीं? आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं।